नमस्कार, मैं प्रियम द्विवेदी आप सभी का स्वागत करती हूँ Zee Rajasthan के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। इन दिनों त्योहारी सीजन चल रहा है। शरद पूर्णिमा के बाद अब लोगों को करवा चौथ का इंतज़ार है। करवा चौथ के मौके पर लोग बड़ी तादाद में सोना, चांदी और फिर गहने खरीदते हैं। लिहाजा आने वाले दिनों में बाजार इसकी मांग बढ़ सकती है। फिलहाल बात करें सोने की रेट की तो सोना इक्यावन हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये प्रति 10 ग्राम और चांदी साठ हज़ार आठ सौ रुपये प्रति किलो के ऊपर बिक रही है। हालांकि सोना अभी भी अपने ऑल टाइम हाई से करीब चार हज़ार तीन सौ रुपये और चांदी उन्नीस हज़ार रुपये सस्ती मिल रही है। दरअसल आज से नए कारोबारी हफ्ते की शुरुआत हो चुकी है। आज नए कारोबारी हफ्ते का पहला दिन है। इससे पहले पिछले कारोबारी हफ्ते में सरफरा बाजार में सोने के साथ साथ चांदी की कीमतों में नरमी देखी गई थी। ऐसे में आज सबकी नज़र इस बात पर होगी कि नए कारोबारी हफ्ते के पहले दिन भारतीय सरफरा बाजार में सोने और चांदी की क्या हाल चल रहे हैं। पिछले कारोबारी हफ्ते के आखिरी दिन शुक्रवार को सोना तिहत्तर रुपये प्रति 10 ग्राम की दर से सस्ता होकर इक्यावन हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये प्रति 10 ग्राम के स्तर पर बंद हुआ था, जबकि पिछले कारोबारी दिन गुरुवार को सोना पाँच सौ बावन रुपये प्रति 10 ग्राम की दर से महंगा होकर इक्यावन हज़ार आठ सौ चालीस रुपये प्रति 10 ग्राम के स्तर पर बंद हुआ था। वहीं अब बात करें चांदी की तो चांदी एक सौ अठहत्तर रुपये महंगी होकर साठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपये प्रति किलो पर बंद हुई थी, जबकि पिछले कारोबारी दिन गुरुवार को चांदी तीन सौ चौंसठ रुपये प्रति किलो की दर से सस्ती होकर साठ हज़ार छः सौ सत्तर रुपये प्रति किलो पर बंद हुई थी। सोना फिलहाल अपने ऑल टाइम हाई से करीब चार हज़ार तीन सौ बासठ रुपये प्रति 10 ग्राम सस्ता बिक रहा है। आपको बता दें कि सोने ने अगस्त 2020 में अपना ऑल टाइम हाई बनाया था। उस वक्त सोना छप्पन हज़ार दो सौ रुपये प्रति 10 ग्राम के स्तर तक चला गया था। वहीं चांदी अपने उच्चतम स्तर में करीब उन्नीस हज़ार एक सौ बत्तीस रुपये प्रति किलो की दर से सस्ती मिल रही थी। वहीं चांदी का अब तक का उच्चतम स्तर उन्यासी हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये प्रति किलो था। नमस्कार।